हेलो दोस्तों, मैं सीमा, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और लाजवाब डिश। तो चलिए बनाने चलते हैं।
फ़ोन तो मैं ले जा रहा हूँ।
आज हमने बनाया है बहुत ही टेस्टी palak ke sabji। इतनी टेस्टी और लाजवाब कि आप अगर नहीं भी खाते हो तो हफ्ते में दो किलो पालक ज़रूर खा जाएंगे। पूरी वीडियो को ज़रूर देखें, स्किप ना करें। घर की बेसिक चीज़ों से ही मैंने बनाया है, कोई ज़्यादा मसाले भी यूज नहीं किए और टेस्ट इतना कमाल का आया है इसमें, बहुत ही बेहतरीन बनकर हमारी इस तरह से palak ke sabji तैयार होती है। आप देख सकते हो कितनी सॉफ्ट बनी है, जो इसमें पकौड़ियाँ हमने डाली हैं, बेहतरीन। यहाँ पे हमने एक गुच्छा पालक लिया है, इसको अच्छे से वॉश कर लिया है, बिल्कुल साफ तरीके से धो लेना है। और इसमें एक ग्लास के करीब पानी हम डालेंगे और इसको हल्का सा ही हमें बॉईल करना है, ज़्यादा नहीं, करीब हम एक से दो मिनट ही इसको बॉईल करेंगे कि थोड़ा सा ही सॉफ्ट हो जाए। पालक बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। इसको ढककर रख देते हैं। यहाँ पे हमें हाई फ्लेम पर ही बॉईल कर लेना है। अच्छे से बॉईल हो चुकी है और यहाँ पे हमने गैस को कर दिया है बंद। अभी एक छलनी लेंगे और छलनी से इसको हम निकाल लेंगे पालक को, और पानी को इसके फेंकना नहीं है, ये हम ग्रेवी में यूज करेंगे। अभी इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, थोड़ा ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही हम इसको ग्राइंड करेंगे। गरम-गरम को ग्राइंड नहीं करना है, नहीं तो ये निकल जाएगा मिक्सचर जार से और हाथ जलने का भी डर रहता है। यहाँ पे धनिया लिया है हमने डंडी से ही, तो इसको भी अच्छे से वॉश कर लिया है। धनिया से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसको एक जार में डालकर हम ग्राइंड कर लेते हैं। ज़रा सा आप इसको चलाएंगे तभी एकदम ग्राइंड हो जाएगा, क्योंकि ये सॉफ्ट हो जाती है काफ़ी इस तरह से ब्लीच करने से। अच्छे से हमने ग्राइंड कर लिया है। बिना पानी डाले हमें इसे ग्राइंड करना है, पानी बिल्कुल नहीं डालना, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी वैसे ही पानी होता है अपना। अब इसको निकाल लेते हैं, थोड़ा स्पून की सहायता से निकालना होगा, क्योंकि ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसके अंदर ज़्यादा बेसन जाएगा और फिर दिक्कतें, फिर हमारी सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी, बिल्कुल पूरा बेसन ही बेसन का टेस्ट आने लगेगा। अभी स्पून से हमने इसको सारे को निकाल लिया है। यहाँ पे हमने हाफ कप बेसन लिया है और इसको इसमें डाल के आधा डाल के मिक्स कर लेंगे और फिर आधा डाल के पूरा हाफ कप के करीब हमारा इसमें बेसन जाएगा ही।
अच्छे से मिला लेना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। अभी ये बचा हुआ है, इसको भी हम डाल लेते हैं। पानी की इसमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। पानी इसमें ऑलरेडी है ही अपने आप में ही, पालक में होता है जो। इस तरह का हमें इसका स्मूथ बैटर तैयार कर लेना है। और इसमें थोड़ा सा हमने यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। आप अगर खाते हो तो डालें, नहीं तो आप इसको हटा भी सकते हैं। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग हाफ़ स्पून के करीब नमक जाएगा इसमें। पालक में थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, आप चाहे तो इसकी जगह हरी मिर्च का प्रयोग कर सकते हैं। वन स्पून धनिया पाउडर और वन स्पून जीरा, हाफ़ स्पून हल्दी पाउडर। अच्छे से इन सबको हमने मिक्स कर लेना है और एक चम्मच हमने यहाँ प्याज ली है, इसको हमने ग्राइंड कर लिया था, इसको हम इसमें डाल लेंगे। अगर आप प्याज खाते हो तो डालें और नहीं तो आप इसको हटा भी सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। इस तरह का ही हमारा ये पेस्ट होना चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं करना है हमें, नहीं तो जो हम पकौड़ियाँ बनाएंगे इसमें बहुत हार्ड हो जाएगी और वो खाने में बिल्कुल नहीं बनेगी। यहाँ पे ऑयल गरम करने रख दिया था हमने। अभी स्पून की सहायता से सभी को हम डालते चले जाएंगे। आप चाहे तो हाथों से भी डाल सकते हैं या फिर स्पून से। पकौड़ी गोल हो, टेढ़ी हो, मेढ़ी हो, सब चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेस्ट होना चाहिए। जब इस तरह से आप सब्ज़ी बनाएंगे इतनी टेस्टी और गजब लगती है वाकई में। अगर आपके घर में कोई नहीं भी खाता होगा वो भी आपसे मांग मांग कर खाएगा। मेरे बच्चे पालक नहीं खाते थे, जब से मैं इस तरह से बनाने लगी सभी खा लेते हैं, फटाफट से ख़त्म हो जाती है हमारी ये सब्ज़ी। और हफ्ते में मैं दो बार ज़रूर बनाती हूँ इस तरह से, इसलिए मैंने सोचा आपको भी क्यों ना शेयर किया जाए। बहुत ही कम सामान में हम इसको बनाएंगे, ना ज़्यादा मसालों का यूज करेंगे। बेसिक वही हम सामान ले रहे हैं इसमें जो हमारी सबकी किचन में पाया जाता है। अभी सबको थोड़ा-थोड़ा जगह करके डालते जाएंगे। डालते ही हमें इन्हें नहीं छेड़ना है। थोड़ी देर बाद जब आप देखें थोड़ा कलर चेंज हो गया है तब हम इनको पलट लेंगे। सबको थोड़ा-थोड़ा इस तरह से ही अलटते पलटते हमें तैयार कर लेना है। यहाँ पे गैस को हमने हाई फ्लेम पर ही रखा हुआ है। सभी को इस तरह से पलटते चले जाएंगे। एक तरफ से हो चुकी है, दूसरी तरफ से भी इस तरह से हमारी ये पकौड़ियाँ तैयार हो जाएगी। आप चाहे तो इन पकौड़ियों को वैसे भी खा सकते हैं नॉर्मली चाय के साथ, तब भी ये बहुत ही बेहतरीन और टेस्टी लगती है।
कभी बनाकर और खाकर देखना, बहुत ही कमाल की ये हमारी रेसिपी बनकर तैयार होती है। फटाफट से बनने वाली रेसिपी है, कोई ज़्यादा आपका समय इसमें वेस्ट नहीं होने वाला है। अभी सभी को इस तरह से हम पलट लेंगे, जिससे कि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक कर तैयार हो जाएगी। सभी को हमें वन बाय वन करके इस तरह से पलट लेना है। अभी जब नीचे से अच्छे से ये इनका कलर चेंज हो जाएगा तब हम इनको निकाल लेंगे। अभी अच्छे से हमारी फ्राई हो चुकी है, हल्के से थोड़ा अलटते पलटते रहेंगे इनको। ये थोड़ा चिपक गई है, फोर्क से नहीं निकल रही है, नीचे निकाल तब निकाल लेंगे। अभी साइड से इसको भी पलट लेते हैं थोड़ा, दूसरी तरफ से भी देख देख के लटते पलटते हुए हमें इन्हें अच्छे से सेक लेना है। अभी अच्छे से हमारी ये फ्राई हो चुकी है, अभी हम इनको निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो बहुत ही बेहतरीन हमारी ये पकौड़ियाँ बनकर तैयार हुई है। आप चाहे तो इसको चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ऐसे भी खाने में बहुत ही कमाल की लगती है ये। अभी सभी को हम इस तरह से निकाल कर रख लेंगे साइड में। और इसी पैन में ऑयल थोड़ा कम करके इसी पैन में हम इसमें तड़का छोंक भी इसी में तैयार करेंगे हम अपना। अभी इसको हम साइड में रख देते हैं। आप देख सकते हो कितनी अच्छी हमारी पकौड़ी दिखने में भी अच्छी लग रही है, खाने में बहुत टेस्टी रहती है। अभी वन स्पून जीरा, यहाँ पे मैंने खड़े मसालों का यूज नहीं किया है, आप चाहे तो खड़े मसाले यूज कर सकते हैं, लेकिन बिना खड़े मसालों के भी आप इस तरह से जब ये सब्ज़ी बनाएंगे तो बहुत ही बेहतरीन बनकर तैयार होएगी। जीरा तड़कने देंगे और जीरा जब अच्छे से हमारा चटक जाएगा उसके बाद यहाँ पे हमने एक दो प्याज लिया था, इसको हमने मतलब दरदरा ही ग्राइंड किया है। आप चाहे तो काट के भी ले सकते हैं, पूरा इसमें बारीक आपको पेस्ट नहीं बनाना है। थोड़ा प्याज को अगर हम दरदरा रखेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही कमाल का आता है। हल्का सा प्याज भुन चुका है। अब इसमें वन स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देते हैं।
और अच्छे से इसको चला लेंगे। कलर थोड़ा सा हल्का सा इसका जब चेंज हो जाएगा तो इसमें हमने दो हरी मिर्च ली है, काफ़ी तीखी है, इसको बीच में से कट करके डाल दिया है। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आता है और देखने में भी बहुत सुंदर लगती है हमारी सब्ज़ी। अभी प्याज को अच्छे से भुनने देंगे, जब कलर थोड़ा इसका हल्के से चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हो ऑयल इसका स्प्रेड हो चुका है, ऑयल दिखने लगे अलग से तो समझ लेना चाहिए कि हमारी प्याज अच्छे से भुन चुकी है। अब हमने यहाँ पे दो टमाटर लिए हैं, उसके को ग्राइंड कर लिया था, उसको डाल लेंगे। और टमाटर के साथ ही हमने डालने हैं यहाँ पे सारे मसाले। वन स्पून हल्दी पाउडर, वन स्पून लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ले, कम या ज़्यादा, वन स्पून धनिया पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा ही डालेंगे हम, क्योंकि हमने पकौड़ों में भी नमक डाला है और पालक में मोस्टली थोड़ा रहता ही है, इसलिए पालक में थोड़ा कम नमक जाता है, इसलिए नमक थोड़ा जब आप डालें तो थोड़ा ध्यान से डालें। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और इसको तब तक चलाएँगे जब तक कि ऑयल अलग दिखने ना लगे, तभी हमारा मसाला पूरी तरह से रेडी होएगा। अगर मसाला हमारा अच्छे से भुना हुआ है तो सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होती है, बहुत ही बेहतरीन बनती है इस तरह से। बस थोड़ा मसाले पर ध्यान देने वाली बात है, अगर मसाला अच्छे से भुना हुआ है तो हमारी सब्ज़ी कमाल की लगेगी। यहाँ पे थोड़ा हमने गरम मसाला डाला है, इससे इसके टेस्ट में बहुत ही कमाल का टेस्ट आएगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने खड़े मसालों का यूज नहीं किया है, इसलिए यहाँ थोड़ा सा गरम मसाला ज़रूरी है। वन स्पून के करीब हमने डाला है। अब इसको थोड़ा सा सिम करके दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट बाद आप देख सकते हो कितना कमाल का कलर आया है और ऑयल बिल्कुल अलग हो गया है। इसका मतलब हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। जब ऑयल अलग से दिखने लगे तो समझ लेना चाहिए कि मसाला अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है। कलर भी कमाल का आया हुआ है, क्योंकि इसमें हमने देगी मिर्च भी डाली थी। कोई फूड कलर का हम यूज नहीं कर रहे हैं सब्जी में। अभी आप देख सकते हो ऑयल अच्छे से दिख रहा है। अभी यहाँ पे हमने जो पानी था जिसमें हमने पालक को बॉईल किया था उसको हम इसमें डाल देंगे और एक गिलास पानी हम इसमें नॉर्मल डालेंगे। पानी इसमें करीब दो ग्लास के करीब डालना है हमें, क्योंकि जो पकौड़ियाँ होती है पालक की बनने के बाद वो काफ़ी पानी को पी जाती है और इसलिए पालक जब आप इस तरह से बनाएं सब्जी तो पानी थोड़ा ज़्यादा रखें।
क्योंकि जब ये इतना पानी रहेगा, बाद में जब आप रख देंगे पाँच सात मिनट बाद, वो सारा पानी को अच्छे से सोख लेती है। और अगर आपको पतला बनाना है थोड़ा ग्रेवी इसकी, आप राइस के साथ भी खा सकते हो इसे तो आप तीन ग्लास पानी ज़रूर लें। अभी अच्छे से इसमें बॉईल आ चुका है। जब अच्छे से बॉईल आ जाएगा तो अब इसमें हम अपनी पकौड़ियों को डाल देंगे। और यहाँ पे पकौड़ियों को डाल के हमें करीब पाँच मिनट ही इसको चलाना है, क्योंकि पानी भी हमने काफ़ी अच्छे से बॉईल कर लिया था। और फ्लेवर के लिए डालेंगे हरा धनिया पत्ता और इसको हम थोड़ी देर के लिए चलाकर ऐसे ही छोड़ देंगे। अच्छे से हमारी बॉईल हो जाएगी। अभी पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हो ग्रेवी भी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। सर्दियाँ काफ़ी ज़्यादा है तो भाप में काफ़ी कम ही दिखाई देता है क्योंकि भाप काफ़ी उठ रही है। लेकिन बहुत ही मस्त इस तरह से सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करके देखें। यहाँ मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, मेरी मेहनत पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। आपको कैसी मेरी वीडियो लगती है प्लीज़ ज़रूर बताएँ। आप देख सकते हो कितना बेहतरीन हमारी बनकर सब्ज़ी तैयार हुई।